हमारा चैप्टर का नाम E B I T E P S analysis है। सर इसमें क्या क्या सीखने वाले हैं पहले उनकी बात कर लेते हैं, फिर अबाउट चैप्टर करेंगे। इसके अंदर हमें क्या क्या सिखाया जाता है सर? इसके अंदर सिखाया जाता है एक तो हमें ई बी I T का मीनिंग क्या है, और एक बताया जाता है सर ई पी एस क्या होता है, और एक हम इसके अंदर सीखेंगे financial break even point. Sir कुछ और भी सीखना है? बिल्कुल, एक सीखना होगा हमें इंडिफरेंस पॉइंट, इंडिफरेंस पॉइंट। इस चार पॉइंट्स के ऊपर हमें डिस्कशन करना है टोटल इस चैप्टर में, ठीक है ना। बहुत सिंपल चैप्टर है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो एग्जाम वाले क्वेश्चन तो लास्ट में ही देखेंगे, ठीक है ना। इस चार पॉइंट पे फोकस रहेगा। बाकी मैं क्वेश्चन जो लेके चलूंगा, एक पहले इनकम स्टेटमेंट। कुछ बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं कि फर्स्ट क्लास है, कुछ बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं कि आप पहले से पढ़ रहे हैं, तो लेकिन जो भी चैप्टर स्टार्ट होगा ना, भले ही पिछले चैप्टर से थोड़ा लिंक हो, लेकिन मैं तो स्टार्टिंग से लेके चलूंगा कि स्टार्टिंग से क्या क्या पॉइंट्स इसमें कवर होने वाला है, ठीक। फिर इसके रिलेटेड कुछ क्वेश्चन, इसलिए मैं बोल रहा हूँ दो दिन, हार्डली दो दिन में मेरे कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएंगे, तीसरे दिन में आपके होमवर्क चेक हो जाएगा, चैप्टर फिनिश हो जाएगा, ठीक है। सर इसके अंदर E B I T E P S के बीच में क्या रिलेशन है, ई बी I T और ई पी एस के बीच में क्या रिलेशन है, वो सिखाता है हमें इंडिफरेंस पॉइंट, और फाइनेंशियल ब्रेक इवन पॉइंट बिल्कुल डिफरेंट है, इनसे कोई लेना देना नहीं है। तो पहले समझते हैं ई बी I T क्या होता है, ई पी एस क्या होता है। पूरा स्टेटमेंट ऑलरेडी स्टेटमेंट हम कई बार कर चुके हैं, तो हम पहले एक बार फिर से स्टेटमेंट देख लेते हैं। सर स्टेटमेंट की अगर हम बात करें तो मैं इनकम स्टेटमेंट की ही बात करूंगा अगेन। मैंने कहा जिसकी फर्स्ट क्लास है उसको भी क्लियर समझ में आएगा, और जो बच्चे पहले से हैं उनको तो आ ही रहा होगा। तो मैं बनाने जा रहा हूं पहले income statement. Sir income statement क्या होता है?
इनकम स्टेटमेंट का मतलब जब प्रॉफिट अर्न होता है ना, तो उस प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी में कैसे कैसे किया जाता है ये सिखाया जाता है। जब भी कोई प्रॉफिट अर्न करते हैं तो कंपनी में डिस्ट्रीब्यूशन किस लेवल तक जाता है वो। तो सबसे पहले तो हम प्रॉफिट अर्न करने के लिए हमें क्या पता होना चाहिए, सेल्स। सपोज करो हमारा सेल्स मान लेते हैं हज़ार का है, सेल्स में से फिर हम माइनस पता ही क्या करते हैं, variable cost. Sir variable cost मैंने वी सी लिखा है शॉर्ट फॉर्म में, मान लेते हैं वेरिएबल कॉस्ट बहुत तरीके से गिवन हो सकता है, in the terms of unit given हो सकता है, पर प्राइस के हिसाब से, पर यूनिट के हिसाब से, in the terms of percentage given हो सकता है। लेट अज्यूम के मैंने थर्टी परसेंट लिखा तो वेरिएबल कॉस्ट बता सकते हो सिंपली सर हजार का तीन सौ रुपये, ठीक है ना। इसके बाद जैसे ही हमारा आगे देखें तो आगे क्या आएगा, जब हम इसको हम माइनस करेंगे तो एक न्यू हेडिंग जनरेट होता है जिसे बोलते हैं, और ये हमारा आएगा सात सौ। आप मुझे बताएंगे कि अगर वेरिएबल कॉस्ट थर्टी परसेंट है तो कंट्रीब्यूशन कितने परसेंट होगा? सर बिल्कुल सिंपल सी बात है सर, अगर ये है तो यहाँ पे आपका ऑटोमेटिकली क्या होता है सेवेंटी परसेंट। तो मैं कंट्रीब्यूशन परसेंटेज अगर मैं बोलूँ, हालांकि बहुत रेयर यूज होगा, लेकिन कंट्रीब्यूशन परसेंटेज तो आप बोलोगे सर आप हंड्रेड में से क्या करिए माइनस कर दीजिए वेरिएबल कॉस्ट का, यही बात है, ठीक है ना, वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज। अभी जो बच्चे हैंड रेज कर रहे हैं, अगर कोई डाउट है तो अभी मैं वॉइस तो नहीं लूंगा, मैं पहले पूरा कॉन्सेप्ट करा दूं फिर देखते हैं। अगर कोई एरर आ रहा है, वॉइस क्लियर नहीं है, बताइए वॉइस क्लियर है या नहीं है। हो सकता है सम स्टूडेंट को, एक सेकंड मैं दोबारा कनेक्ट कर देता हूं। बताइए वॉइस क्लियर है या नहीं है अब, नाउ बताइए अब अब क्लियर है, ठीक है चलिए। तो कंट्रीब्यूशन सर, कंट्रीब्यूशन के बाद क्या आएगा, कंट्रीब्यूशन के बाद हम अगेन आ जाएंगे किस पे पता है, माइनस करते हैं हम फिक्स कॉस्ट। फिक्स कॉस्ट जो ये फिक्स कॉस्ट माइनस करेंगे, मान लेते हैं फिक्स कॉस्ट हमारा है तीन सौ रुपये मान लेते हैं। फिक्स कॉस्ट के माइनस करने के बाद भी एक हेडिंग जनरेट होगा, उसको हम बोलेंगे E B I T, short form में earning before interest and tax. इसको हम बोलेंगे P B I T, और इसको हम एक और नाम से जानते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट। इसको और एक और नाम से जाना जाएगा सर, एक और नाम क्या होगा, ऑपरेटिंग। तो जब कभी भी ऐसे वर्ड इस्तेमाल हो तो समझ जाना एग्जामिनर जो हमें दे रहा है वो दे रहा है ईबीआईटी। तो आपने पहले देखा हमने क्या लिखा था कि ईबीआईटी को समझेंगे, तो ईबीआईटी ये निकल जाएगा, जो कि आप अगर कैलकुलेशन करते हैं तो आपका जवाब आएगा सर ईबीआईटी जो आएगा वो कितने का आने वाला है, छः सौ रुपये का ईबीआईटी। ठीक है, यानी सिंपली मैं बात करता हूं कि सर सेल्स में से आप वेरिएबल माइनस कर दीजिए और सेल्स में से आप फिक्स कॉस्ट माइनस कर दीजिए तो क्या आ जाता है, ईबीआईटी आता है। सिंपल समझ में आ रहा है यहाँ तक? कोई सिंपल से कोई ज़्यादा इसमें टेंशन वाली बात भी नहीं और सिंपल सी टॉपिक है। अब इसके अंदर से ना एक एक पॉइंट्स को हटाते हैं हम। जैसे अब माइनस करने का नंबर आता है, पता है किसका, इंटरेस्ट का। सर इंटरेस्ट माइनस करते हैं, इंटरेस्ट कुछ भी हो सकता है, वो परसेंटेज के टर्म्स में भी हो सकता है, नॉर्मल भी, मैं इसके ऊपर भी डिस्कस करूंगा। मान लेते हैं दो सौ रुपए का इंटरेस्ट है। जब इंटरेस्ट हम जैसे ही माइनस करेंगे तो जो अगला रिजल्ट निकल के आएगा पता है क्या आएगा, ई तो है ही है, अर्निंग तो है, अब बी भी है, इंटरेस्ट निकल गया तो अब क्या बन जाएगा, टी, और इसको दूसरे वर्ड में पी बी टी भी बोल देते हैं। तो इंटरेस्ट माइनस करके क्या आ गया हमारा, चार सौ। अब बात कर लेते हैं सर इंटरेस्ट की। अगर मैं इंटरेस्ट की आपसे बात करूं तो इंटरेस्ट क्या हो सकता है, इंटरेस्ट, क्योंकि यहाँ पे इंटरेस्ट का काफी रोल रहने वाला है इसलिए मैं बता रहा हूं इंटरेस्ट में क्या रहेगा। इंटरेस्ट में हो सकता है, मे बी पॉसिबल है दो पॉइंट। सर कौन से दो पॉइंट? मे बी आपको अमाउंट गिवन हो सकता है और मे बी आपको परसेंटेज गिवन हो सकता है। सर अगर अमाउंट गिवन हुआ तो सिंपल इंटरेस्ट माइनस कर देंगे, लेकिन अगर हमारा परसेंटेज गिवन हुआ तो क्या करेंगे? अमाउंट में कोई टेंशन नहीं है, जो अमाउंट दे रखा है हमें, जो अमाउंट दे रखा है हमें, जैसे कि ये जो मैंने एग्जाम्पल लिया है ना आपके सामने, ये किसका एग्जाम्पल है, अमाउंट का। आपको पाँच सौ रुपए दे, पाँच सौ माइनस करो, पाँच लाख रुपए दे, पाँच लाख माइनस, कोई दिमाग ही नहीं लगा। अब बात करते हैं किसमें दे दे, जब आपको परसेंटेज में, परसेंटेज में देगा तो कैसे दे सकता है आपको, ten percent debenture rupees one lakh. तो अब आपको यहां इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा, कितने का डिबेंचर है, एक लाख का, कितने परसेंटेज का, यानी आप एक लाख पे दस परसेंट निकालेंगे जो कि क्या होगा, दस लाख होगा। दूसरा पॉइंट और क्या ध्यान में रखना है सर इसके अंदर, लोन जब लेते हैं ना हम, तो लोन जब बैंक से लिया जाता है तो उसके ऊपर भी इंटरेस्ट दिया जाता है। तो लोन लेने पे हम जितना ज़्यादा लोन लेते हैं उतना कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे मिलता है। कैसे सर, ज़्यादा लोन लेंगे तो कम पे क्यों? आप किसी दोस्त से बोलना कि सौ रुपये उधार दे, मैं तुझे दस दिन बाद लौटा दूंगा, बोलेगा दो सौ के मैं डेढ़ सौ लूंगा।
कितने परसेंट इंटरेस्ट हो गए? Fifty percent. आप उससे बोलना पाँच हज़ार रुपये दे दे, मैं तुझे एक महीने बाद वापस दे दूंगा, पाँच हज़ार के पचपन सौ लूँगा। अब कितने परसेंट इंटरेस्ट हो गए? दस परसेंट। यानी सौ कम लोन था, इंटरेस्ट पचास परसेंट, पाँच हज़ार हुआ तो इंटरेस्ट दस परसेंट। आपने बोला पाँच लाख रुपए दे दे, मैं तुझे एक महीने बाद लौटा दूंगा, और कम हो जाएगा, फिर परसेंटेज का काम आएगा। तो इसी तरीके से ना हमें लोन जब लेना होगा ना बैंक से, तो बैंकर आपको ऑप्शन मिलेगा कि आप अगर लोन लेते हो दो लाख तक का तो आपका रेट है टू परसेंट, अगर आप लोन लेते हो पाँच लाख, टू या ट्वेल्व परसेंट कर लेते हैं, पाँच लाख का लोगे तो आपको मिलेगा दस परसेंट, अगर आप लोगे बीस लाख का पाँच परसेंट। मैंने कहा कि मेरे ऑर्गेनाइजेशन ने सात लाख रुपए का लोन लिया है, तो आप किस कैटेगरी में फॉल करोगे उसे, यानी किसके हिसाब से पाँच परसेंट, तो इंटरेस्ट निकालना होगा। तो देखो दो तरीके से बताया, इंटरेस्ट एक फिक्स अमाउंट हो सकता है, दूसरा क्या हो सकता है आपको सिंपल एक ही लोन दे, तीसरा लोन के कैटेगराइज कर दे, तो आपको चूज करना होगा कि किस कैटेगरी से आपके हिसाब से इंटरेस्ट निकलेगा। समझ में आई बात आपको? ये दो तरीके हो गए किसके, इंटरेस्ट निकालने के, जो मैंने आपको क्लियर किया। सर इसके बाद क्या माइनस होगा? सर इसके बाद माइनस होता है हमारा टैक्स। टैक्स भी हमें किसमें गिवन होगा हमेशा, परसेंटेज। टैक्स किसके ऊपर अप्लाई होगा? इसके ऊपर। सपोज करो मैंने बोला फोर्टी परसेंट, तो सर फोर्टी परसेंट किसका निकालें? क्या हजार का निकालेंगे? नहीं, परसेंट चार सौ रुपए का निकालेंगे, जो कि आ गया एक सौ साठ। अब जैसे ही एक सौ साठ माइनस किया तो बचा कितना मेरा? टू सिक्सटी, टू फोर्टी। अच्छा टू फोर्टी बच गया है, टू फोर्टी। समझ में आ रहा है? अब देखो अगला हेडिंग क्या होगा, आप खुद दिमाग लगाओ। ई बी और टी बी हट गया, तो इसको हम बोलेंगे E A T, earning after tax. जो हमारा प्रॉफिट होता है ना, ऑपरेटिंग प्रॉफिट किसको बोला था? E B I T. Operating profit में इंटरेस्ट वाले का भी कोई अधिक इंटरेस्ट वाला अभी माइनस नहीं हुआ और ना ही टैक्स माइनस हुआ। अब ये जो प्रॉफिट बचता है, अब ये प्रॉफिट दिया जाएगा मालिक को। किसको दिया जाएगा? बोलेगा ऑनर आप ले लो, इस पे पूरा अधिकार है। गवर्नमेंट भी इस पे क्वेश्चन मार्क नहीं रेज कर सकता क्योंकि गवर्नमेंट को मिल गया उसका हिस्सा, और दूसरा कौन, इंटरेस्ट वालों को भी मिल गया, और जो वेरिएबल कॉस्ट में थे सारे खर्चे निकल गए फिक्स कॉस्ट में, तो यानी ये किसका है? मालिक का, यानी ऑनर का ये सारा का सारा इंटरेस्ट है। अगर मैं ऑनर की बात करूं अगर मैं ऑनर की बात करूं तो ऑनर की बात करते हैं तो अगर आपको पता हो कि ऑनर कंपनी के अंदर जितने भी क्वेश्चन होंगे ना तो पार्टनरशिप का होगा ना तो हमारा किसी का होगा, सारी बातें सिर्फ और सिर्फ किसकी चलेगी यहाँ पे, कंपनी की। तो अगर मैं कंपनी की बात करूं तो सर कंपनी के अंदर कितने ऑनर होते हैं बताइए? सर कंपनी के अंदर दो ऑनर होते हैं, एक ऑनर होता है प्रेफरेंस शेयर होल्डर, नाम दे रहा हूं, एक होता है इक्विटी, बस दो ही ऑनर है यहाँ पे, एक प्रेफरेंस शेयर होल्डर और एक इक्विटी शेयर होल्डर, दो ऑनर है। सर दोनों में फर्क क्या है? बेसिकली फर्क ये है कि प्रेफरेंस शेयर होल्डर को ना एक फिक्स परसेंटेज पहले से डिसाइडेड होता है, याद होगा आपको सारी चीजें, ट्वेल्थ में भी पढ़ा है, देखा भी है, और फोर्थ सेमेस्टर में तो इतने सारे देखे हैं। इसको पहले से क्या डिसाइडेड होता है, फिक्स परसेंटेज। यहाँ पे ऐसे गिवन हो सकता है nine percent preference share capital rupees one lakh, तो इसका मतलब क्या समझे, एक लाख पे नौ परसेंट का देना है हमें। सेम ऐसे देखो तो यहाँ डिबेंचर में भी सर फिक्स परसेंटेज होता है, ऐसे तो डिबेंचर पे भी है, लेकिन फर्क यह है कि जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर को फिक्स परसेंटेज होगा इसको हम बोलेंगे, और प्री प्रेफरेंस बोल रहा हूं मैं, पी का मतलब पहले, प्रेफरेंस का मतलब पहले अधिकार होगा किससे, इक्विटी। इसके पेट भरने के बाद, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पूरा करने के बाद पैसा बचेगा तो किसके पास जाएगा, इक्विटी शेयर। यानी अब मुझे इसको बांटना है तो सबसे पहले मैं किसको पैसे दूंगा, प्रेफरेंस शेयर। तो माइनस कर दें, यहां से माइनस कर दें, मान लेते हैं पी डी, मैं बोल रहा हूं शॉर्ट फॉर्म में, पी डी मान लेते हैं कि एट परसेंट है, या मैं अमाउंट दे देता हूं एक फोर्टी रुपीज का पी डी है, ठीक है। अब फोर्टी रुपीज का पी डी है तो किसके हिस्से में जाएगा ये, बचा कितने, अब ये टू हंड्रेड किसका है, सारा इक्विटी शेयर होल्डर का। अगर ये सारा का सारा इक्विटी शेयर होल्डर का है तो मैं यहां पे मेंशन करूंगा, इसे बोलूंगा मैं earning for equity share holder, इसको बोलेंगे अर्निंग। अब सर ये जो दो सौ रुपए है इसको दो पार्ट में डिवाइड करेंगे सर। इस अर्निंग में से इक्विटी शेयर, मान लेते हैं आप सभी इक्विटी शेयर होल्डर हो, तो दो सौ रुपए ऑनर हो आप, तो जब पैसे बांटे जाएंगे आपके बीच में तो आपसे भी पूछा जाएगा, आपसे पूछा कि हम सारा पैसा आप में बांट रहे हैं, किसी को कोई एतराज है? आप सबने बोला मुझे कोई दिक्कत नहीं, आप बांट दीजिए, मैंने आप सभी में पैसा बांट दिया। तो ऐसा तो नहीं है, कुछ ना कुछ तो रेशियो, कुछ प्रोपोर्शनेट, कुछ ना कुछ तो होगा। तो जो पैसे आप में बांटे जाएंगे उसे बोला जाएगा डिविडेंड। समझ में आई बात आप? अब कंपनी ने एक प्रपोजल दिया, देखो हम ना ऐसा करते हैं कि इस बार हम आपको सौ रुपये बांट देते हैं या अस्सी रुपये बांटते हैं, बाकी एक सौ बीस बचा लेते हैं। तो क्वेश्चन होगा सर बचा क्यों रहे हो? कंपनी के ग्रोथ के काम आएगी, कंपनी न्यू ब्रांच ओपन करना चाहता है, कंपनी न्यू प्लांट खरीदना चाहता है, तो उसके लिए कर रहे हैं। तो बड़ा सिंपल सा बात है सर, कितने का था हमारा? हमारा सर जो था दो सौ रुपये, दो सौ में से कितना बांटना चाह रहा हूं? अस्सी जो बांटना चाह रहा हूं उसे बोलेंगे डिविडेंड, और जो पार्ट मैं बांटना नहीं चाह रहा, रखना चाह रहा हूं, उसे क्या बोलेंगे? Retain earning. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बार बार मुझे रिमाइंड करवाना पड़ता है, ये चीजें आपको ध्यान रखना है क्योंकि आगे आने वाले क्वेश्चन में होगा। तो मैं सिंपल सी बात करूं तो सर ये जो दो पॉइंट है ना, इसके अंदर दो हिस्से में बट सकता है ये। सर किस किस दो हिस्से में? हो सकता है कि आपको दे दिया जाए, जो आपको दे दिया जाएगा वो क्या होगा, और जो नहीं दिया जाएगा कंपनी क्या करेगी, रख लेगी, उसे क्या बोलेंगे? रिटेन अर्निंग। ठीक है ना। जो दे दिया जाएगा उसे डिविडेंड और जो कंपनी रख लेगी उसको रिटेन अर्निंग। एक क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन पूछता है कि आप मुझे बताइए, क्वेश्चन में क्या बोला जाता है कि आपको जो बताना है वो बताना है, यहां कर लेते हैं, आपको बताना है एक ई पी एस। ई पी एस का मतलब होता है अर्निंग पर शेयर, आपने एक शेयर पे कितना कमाया। मान लेते हैं मेरे पास जो नंबर ऑफ शेयर होल्डर है ना, number of equity share holder, वो सपोज करो है टोटल हंड्रेड। नंबर कितना बोला मैंने? हंड्रेड। तो सर दो सौ रुपए है, नंबर ऑफ शेयर होल्डर कितने हैं? सौ। तो सब में बटेगा, सब में बटेगा तो कितने कितने रुपए बटेंगे? तो अगर मैं ई पी एस पूछूं तो आपने बता दिया मुझे सर ई पी एस आपने बता दिया, ई पी एस क्या आएगा? तो ई पी एस का फॉर्मूला क्या हो जाता है? Earning divided by number of equity share. Shares नहीं लिखना, इक्विटी शेयर, क्योंकि शेयर्स में तो ये भी आ गया ना प्रेफरेंस शेयर, ठीक है ना। अगर शेयर कैपिटल बोल दे तब भी गलत है, क्या बोलना है आपने? Equity share. Divide किया आपने, क्या बताया? दो आ गया। सर डिविडेंड कैसे निकलेगा फिर? डिविडेंड की अगर मैं बात करता हूं, अगर मैं डिविडेंड की बात करूं तो उसे बोला जाता है डी पी एस। डी पी एस क्या है? Dividend per share. तो सर डिविडेंड पर शेयर, एक डिविडेंड के ऊपर ना पूरा चैप्टर भी है, थोड़ा सा बता देता हूँ। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आएगा, यूनिट नंबर चार है, उसमें से क्वेश्चन आना तय रहता है। तो वहां पे बड़ा हर क्वेश्चन में ई पी एस निकलेगा, हर क्वेश्चन में डी पी एस निकलेगा, हर क्वेश्चन में रिटेन अर्निंग निकाला जाएगा। तो इसलिए मैं हर बार आपको बता रहा हूं ताकि आगे कम दिक्कत हो। डी पी एस का फॉर्मूला क्या है सर? जितना डिविडेंड दोगे उसको डिवाइड कर दो again number of equity share. मेरे वाले एग्जाम्पल में मैंने क्या कहा था सर? मेरे वाले एग्जाम्पल में मैंने आप सभी को बोला था कि मैं है ना यहां पे डिविडेंड दूंगा कितने, अस्सी, और मैं रखूंगा कितने? एक सौ बीस। तो अगर डिविडेंड निकालना हो तो मुझे कैसे निकालेंगे? यहाँ क्या रखने वाला हूं मैं? जितना मैं पार्ट बांटूंगा, और डिवाइड किससे करूं मैं? सौ से। तो आपके हिस्से में आ गया जीरो पॉइंट एट का। तो यहां तक हमने ई पी एस भी देख लिया, डी पी एस भी देख लिया हमने, और हमने साथ के साथ ई बी I T भी देख लिया, डिविडेंड क्या होता है। तो ये पूरा ना एक बेस है जिसके ऊपर सारा का सारा हमारा चैप्टर चलता है। ये पूरा का पूरा हमारा क्या रहता है? बेस रहता है। इसमें किसी को डाउट? जो बच्चे स्टार्टिंग से क्लास ले रहे हैं उसमें मैंने फर्स्ट क्लास में यही समझाया था, और आज वो जिस जो बच्चे जुड़ेंगे कंफर्म है कि वो कार्तिक का कहना है दोबारा लोन, मैं डेफिनेटली अभी क्वेश्चन कराऊंगा तो लोन वगैरह सारा क्लियर हो जाएगा। और जो आज जुड़े हैं क्लास में नए बच्चे, जो भी ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो, उनको भी समझ में आ गया होगा। इसके अंदर कोई ऐसा नहीं है कि बोलोगे सर पता नहीं क्या करा दिया आज आपने, कोई दिक्कत है इसमें? सिंपल, इसको क्या बोलते हैं हम? Income statement. Income statement क्या है? जो सारी चीजें माइनस करना, इनकम में से सेल्स में से खर्चे बन जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम आते हैं पीछे। सर क्या क्या बताने वाले थे? ई बी I T का सेक्शन हमारा क्या हो गया? खत्म। ई बी I T बताने वाला था मैं, तो ई बी I T खत्म समझा दिया, ई पी एस भी समझा दिया। अब रह गए दो पॉइंट, ठीक है ना। तो दोनों पॉइंट से पहले मैं एक काम करता हूं, मैं ई बी I T और ई पी एस से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करते हैं पहले, प्रैक्टिस के पर्पस के लिए कुछ क्वेश्चंस करेंगे, फिर इसके ऊपर आएंगे। दूसरा इंडिफरेंस पॉइंट क्या होता है, अभी मैं कुछ भी इसके बारे में नहीं बता रहा, जब क्वेश्चन पे आएंगे तब बताएंगे। चलिए कुछ क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सर क्वेश्चन की अगर हम बात करें, जिन बच्चों का डाउट है अभी ले लेते हैं। अरे इसमें तो मैं एक मिनट, कुछ बच्चों का डाउट आ रहा है वो भी ले लेते हैं और उसके साथ साथ दूसरा भी देख लेते हैं। हम करेंगे question number one, question number one देखेंगे। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर वन।
अभी तक की क्लास क्लियर है सभी को? किसी का सर ई पी एस को डिविडेंड देने के बाद कैलकुलेट होगा या पहले? ई पी एस जो होता है ना, ई पी एस डिविडेंड से पहले ही हो जाता है। आप देखो एक क्वेश्चन है, आप मुझे बताना सर ई पी एस जो है वो डिविडेंड देने के बाद निकलेगा या डिविडेंड देने से पहले निकाला जाएगा? तो सर ई पी एस जो होता है ना, उससे डिविडेंड को हमने दिया नहीं है, सारा दो सौ रुपये पे हमने क्या निकाला है, यहाँ पे ई पी एस निकाला है पूरे दो सौ रुपये पे। दो सौ डिवाइडेड बाई क्या किया हमने, आप ध्यान से देखोगे तो दो सौ डिवाइडेड बाई क्या किया था हमने, कहाँ गया कहाँ गया, निकाला ही नहीं ई पी एस, तभी तो पूछ रहे हैं। अच्छा आपने डायरेक्ट बता दिया, तो सर ई पी एस यहाँ पे दिखा देते हैं आपको। ई पी एस आएगा दो सौ डिवाइडेड बाय सौ यानी दो रुपये, ठीक है। तो ये हमारा पहले ई पी एस होगा फिर डी पी एस होगा। चलिए एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन को पढ़ते जाएंगे और करते जाएंगे। सिंपल क्वेश्चन है, क्वेश्चन हर किसी को विजुअल ही होगा। कहता है एक कंपनी है, कंपनी का नाम बहुत अटपटा है, छोड़ते हैं। इक्विटी शेयर कैपिटल, यानी कंपनी के पास अगर बात करें तो इक्विटी शेयर कैपिटल है पहले से। सर कितने हैं equity share capital? Sir amount के टर्म्स में बात करें तो दस लाख का इक्विटी है। अगर मैं आपसे पूछूं फेस वैल्यू सौ बता रहा है, आप मुझे जवाब दीजिएगा, फेस वैल्यू सौ है तो आप सब तो इतना फोर्थ सेमेस्टर पढ़ के आ रहे हैं तो ये सारी छोटी छोटी चीजें हैं। फेस वैल्यू सौ है तो मैं जानना चाहता हूं आप नंबर ऑफ शेयर्स बताइए, नंबर ऑफ शेयर्स। तो नंबर ऑफ शेयर्स कैसे निकालेंगे सर? दस लाख रुपए तो अमाउंट है ना, रुपीस का सिंबल है, डिवाइड कर देंगे किससे, यानी सिंपल सी बात है, अगर मैं ई पी एस पूछूं क्वेश्चन में तो प्रॉफिट को डिवाइड करना पड़ेगा, किससे डिवाइड करोगे? नंबर ऑफ शेयर से, ना कि अमाउंट से। समझ में आई बात आपको? नंबर ऑफ शेयर से ना कि अमाउंट से। जवाब भी आ गया था सभी जो भी बच्चे लाइव में, और आप सभी ने भी जवाब दे दिया दस हजार। चलिए आगे देखते हैं सर क्या है। आगे कहता है क्वेश्चन में टू मीट रिक्वायरमेंट, कंपनी को फंड की रिक्वायरमेंट है, आपको कुछ program है, कुछ कंपनी को एक्सपेंशन करना है, मॉडर्नाइजेशन करना है कंपनी को, उसके लिए पैसे की जरूरत है, सिंपल सी बात है। The company seek to raise, और कंपनी को कितने पैसे चाहिए? पांच लाख रुपए, and having the following alternate plan. अब भाई पांच लाख चाहिए, कंपनी का दिमाग खराब हो रहा है, पांच लाख रुपए लोन ले कि पांच लाख का डिबेंचर करे कि पांच का इक्विटी करे कि पांच पड़ोस से ले ले कि घर से ले आए, बड़े सारे ऑप्शन है ना। अब प्लान क्या है इसका, जो अकाउंटेंट है उसने बोला देखो भाई प्लान नंबर वन हम आपको बताते हैं, एक काम करो सब इक्विटी शेयर इशू कर मारो।
देखी जाएगी जो होगी। दूसरे अकाउंटेंट ने बोला कि एक काम करो भाई, इसकी बात पे मत रहो, दो लाख रुपए का आप क्या करो, इक्विटी इशू करो और तीन लाख रुपए का दस परसेंट वाला डिबेंचर इशू करो। तीसरे अकाउंटेंट ने बोला भाई दोनों की बात छोड़ो, पांच लाख के पांच लाख डिबेंचर इशू कर दो। अब तीनों में से किसकी बात मानेंगे? जिसके अंदर मालिक का फायदा हो। और मालिक कौन होता है? Share holder. और शेयर होल्डर को क्या मिलता है फाइनली? डिविडेंड बोल लो या ई पी एस बोल लो। तो जिस प्लान के अंदर, जिस अकाउंटेंट की बातों में ई पी एस ज्यादा आएगा वही बोलेंगे बेस्ट है, और बाकी अकाउंटेंट की बातों को क्या करेंगे, इग्नोर करेंगे। ठीक है। कंपनी ने बोला था, कंपनी आपका एक्सपेक्टिंग, कंपनी का पहले से ही पता है कि अभी मेरा जो कमाई रहेगी वो ढाई लाख रहेगी। सर कमाई का मतलब क्या है यहाँ पे? सर कमाई का मतलब है, कोई दिक्कत कोई परेशानी? After the modernisation corporate tax रहेगा आपका थर्टी परसेंट और recommended the most suitable plan out of the above three which company should be adopt raise to required fund. और company want to maximise E P S, company चाहती है कि हमारा ई पी एस भी ज्यादा से ज्यादा हो और सबसे बढ़िया प्लान हो। क्वेश्चन समझ में आया क्या कह रहे हैं? ठीक है। अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, तीनों प्लान को ड्रॉ कर लेंगे और तीनों का ई पी एस निकाल लेंगे। जिसका ज्यादा ई पी एस है बोल देंगे भाई ये आंसर ठीक है और इसको करें। एग्जामिनर को बस इतना ही बताना है। तो हम फटाफट से एक तो हम कॉलम बना लेते हैं जिसके अंदर तीनों प्लान एक साथ ही लेके चलेंगे, अलग अलग बिल्कुल भी नहीं बनाने वाले हम। टाइम बचेगा क्योंकि तीनों को एक साथ ही बना लेंगे। एक प्लान हो गया, दो प्लान हो गया और तीन प्लान हो गया, तीनों प्लान डन। अब इसके अंदर पर्टिकुलर, ठीक है। अब यहाँ पे तीन प्लान तो दिए गए हैं, ठीक है, और एक प्लान जो एग्जिस्टिंग था वो पहले से चल रहा है, लेकिन हम तीनों प्लान को लेते हैं, इसकी बाद में बात करूंगा। एक प्लान नंबर कौन सा है? प्लान नंबर प्लान नंबर तीन प्लान हो गया, ठीक है सर। तीनों का ईबीआईटी क्वेश्चन में बोल दिया है कि आपका एक्सपेक्टेड ईबीआईटी क्या रहने वाला है। सर ईबीआईटी बताया है क्वेश्चन ने, तो आपको तीनों का एक्सपेक्टेशन सेम रखना होगा। भाई लोन से सेल्स का क्या मतलब है, लोन लेने से वेरिएबल कॉस्ट का क्या मतलब है, लोन से इक्विटी का क्या मतलब, सेल्स से इक्विटी का क्या मतलब है, कोई मतलब नहीं है। तो उसने बोला एक्सपेक्टेड ढाई लाख रुपए रहेगा ईबीआईटी, तो हम रखेंगे जो यहाँ पे बताया हुआ है ऑलरेडी, तो ढाई लाख रुपए का ईबीआईटी कहाँ रखना है, टू पॉइंट फाइव लाख लिख रहा हूं मैं, अब क्या वेरिएबल कॉस्ट माइनस करूं या हो क्या है? हो क्या है, क्योंकि फॉर्मेट में क्या देखा था सर हमारा sales minus variable minus fix cost E B I T, तो फिक्स भी माइनस हो चुका है। तो अब इसके बाद किसका नंबर आता है माइनस करने का? इंटरेस्ट का, बिल्कुल ठीक। प्लान वन वाला क्या बोलता है कि लोन मत लेना, सारा क्या करो इक्विटी। तो प्लान वन के अंदर इंटरेस्ट होगा क्या? प्लान टू वाला बोलता है देख भाई दो लाख का तू इक्विटी ले और तीन लाख का लोन ले। तो अगर मैं प्लान टू पे जाऊं तो प्लान टू पे दस हजार तो पुराने शेयर थे ही, प्लस दो लाख के और इक्विटी बोल रहे हैं सौ वाले, कह रहा है कि दो लाख के नए इक्विटी इशू कर पैसा इकट्ठा करेगा। तो दो लाख के अगर इक्विटी इशू कर रहे हैं तो कितने, दो हजार। प्लान बी के अंदर नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो जाएंगे? प्लान वन के अंदर इक्विटी शेयर, अगर मैं प्लान टू की बात कर रहा हूं, अब कौन बच्चा बताएगा प्लान वन के अंदर क्या इक्विटी शेयर है? देखते हैं कितने दे आप प्लान वन के अंदर बताओ। प्लान वन के अंदर दस तो पुराने हैं ना भाई, इसको थोड़ी भूल जाओगे, पुराने मालिक को कैसे भूलेंगे हम। और प्लस रूल के हिसाब से कितने और, पांच लाख का अरेंजमेंट किया, किसके वे में, इक्विटी। तो दस प्लस में पांच नए वाला। कुछ बच्चों को समझने में दिक्कत हो सकती है मे बी, तो आप पूछ लेना अभी मुझसे चैट में, और या जो बच्चे ऑफलाइन बैठे हैं वो भी पूछ लेना। प्लान थ्री की बात करते हैं, चलिए प्लान थ्री की बात करें, कौन बच्चा बताएगा प्लान थ्री में कितना होगा? अरे क्या लिख दिया ये, प्लान थ्री में पी थ्री में जी बताइए पी थ्री में कितने इक्विटी होंगे? तो कुछ बच्चों ने जवाब दिया दस, क्योंकि सर पी थ्री के अंदर अकाउंटेंट क्या बोलता है, इक्विटी मत इशू करो, क्या इशू करो, डिबेंचर इशू करो। सर जब बोल रहे हो डिबेंचर इशू करो तो पुराने वाले इक्विटी को मार थोड़ी देंगे हम, वो तो है ही है, और नए वाला कुछ है नहीं हमारा, तो इसके हिसाब से चलेगा ये, ठीक है ना। तो चलिए सर आते हैं हम बी वाले प्लान में इंटरेस्ट माइनस करना जरूरी है। सर बी वाले प्लान में लोन कितने का है, तीन लाख का, तीन लाख पे दस परसेंट के हिसाब से तीस हजार। सी वाले प्लान में लोन कितने का है, पूरा, यानी पचास हजार। कितने, पूरे पचास हजार। चलिए आगे देखते हैं, इंटरेस्ट माइनस कर देते हैं इन सभी में से। इंटरेस्ट माइनस करने के बाद क्या आ गया, ई बी टी। एक बार में क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। ई बी टी आ गया टू पॉइंट फाइव लाख, और यहाँ पे आ गया हाँ टू पॉइंट टू लाख, और यहाँ आ गया यहाँ आ गया दो लाख रुपए। ठीक है सर, इसके बाद क्या माइनस करते हैं हम, टैक्स क्वेश्चन में बोला है कि एक ही टैक्स रखेंगे हम सबके लिए, कितने, तीस परसेंट का, तो टू पॉइंट फाइव पे ढाई लाख पे तीस परसेंट लगाएंगे तो आएगा सेवेंटी फाइव के, और सेवेंटी फाइव के माइनस कर दोगे तो आ जाएगा वन सेवेंटी फाइव, ठीक है, पूरा लिख दिया मैंने। टू दो लाख बीस हजार पे लगाओगे कितने परसेंट, तीस परसेंट, तो इस पे आ गया सिक्सटी सिक्स के, अरे मैंने कहाँ लिख दिया, इस पे आ गया सिक्सटी सिक्स के, माइनस करेंगे सिक्सटी सिक्स के का तो वन फिफ्टी फोर। इसके बाद दो लाख पे लगाएंगे तो साठ और ये आएगा। यहां तक किसी को डाउट है तो बताइए, यहां तक किसी को डाउट है तो बताइए, यहां तक किसी को डाउट है तो बताइए। मैंने क्या लिख दिया, सेवेंटी फाइव तो लिखा है। ओके, ऊपर कह रहे हो सर इसे सही कर दो, तो लो जी ठीक कर देते हैं, और इसको कह रहे हो आप सेवेंटी फाइव, यही तो चेक कर रहा था मैं, ठीक है ना। <laughs> अब इसके बाद आगे चलते हैं, ये क्या आ गया हमारा ई बी टी या E A T, E A T, ये आ गया हमारा ई ए टी, ठीक है। अब इसके बाद कोई प्रेफरेंस डिविडेंड, ये पैसा किसका है, मालिक का है। मालिक में दो हो सकते हैं, प्रेफरेंस शेयर और इक्विटी। प्रेफरेंस है नहीं, सारा कौन है, इक्विटी। क्वेश्चन बोलता है आप जो भी डिसीजन दे किस पे बेस पे दें, ना तो यहाँ पे रिटेन अर्निंग का कोई कॉन्सेप्ट है, ना डी पी एस का कोई कॉन्सेप्ट है। रिटेन अर्निंग सीधा ई पी एस, तो इसको डिवाइड कर देंगे। आपको अभी फॉर्मूला दिखाया था ना, क्या था sir formula, E P S is equal to earning और divided by number of equity. तो ठीक है सर, अर्निंग तो पता ही है, इसको डिवाइड कर दिया जाएगा। किससे डिवाइड कर दिया जाएगा इसको, इसको डिवाइड कर देंगे हम नंबर ऑफ शेयर यानी इक्विटी शेयर से। तो सर पहले वाले प्लान के अंदर कितने इक्विटी थे, पंद्रह हजार थे। पहले वाले प्लान में कितने थे, पहले वाले प्लान के अंदर थे हमारे पंद्रह हजार से डिवाइड होगा। दूसरे वाले प्लान में बारह से डिवाइड होगा। मैं ये क्यों समझा रहा था, अब समझ में आ रहा है। तीसरे वाले वाले प्लान में दस, तो आ जाएगा हमारा क्या, ई पी एस। ई पी एस पहले वाले प्लान का निकालते हैं, क्या आता है सर, कितने, one seventy five divided by पंद्रह हजार, इलेवन पॉइंट सिक्स। इसको हम दूसरे मार्कर से लिख देते हैं, इसे लिख देते हैं। कितने आ गए ये डिवाइड करने के बाद? सर कुछ बच्चे बोल सकते हैं तो मैं बता दूं कैसे मैं कर रहा हूं, एक मैं लिख के भी दिखा देता हूं। मैं पहले वाला पॉइंट कर रहा हूं एक लाख पिछहत्तर हजार, उसको डिवाइडेड बाय कर रहा हूं मैं पंद्रह हजार से। एक लाख पिछहत्तर हजार डिवाइडेड बाय पंद्रह हजार, इलेवन पॉइंट सिक्स। चलो जी eleven point six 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 आ रहा है, हटाओ उसे। एक लाख चौवन हजार डिवाइडेड बाय बारह हजार, एट थ्री, उसके बाद एक चालीस divided by ten thousand fourteen. तो आप देखेंगे एक बार, हम लोगों का नॉर्मली हम लोगों का ह्यूमन बिहेवियर नेचर है, कर्जा लेके काम मत करो। यही होता है ना कि अरे कर्जा वर्जा लेके क्या काम स्टार्ट करा, बर्बादी होगा ये। लेकिन यहाँ देखो कर्जा लेके ही काम किया इसने तीसरे प्लान में और आबाद हो रहा है यहीं पे। ये यही काम क्या करा है, कर्जा लेके ही करा है ना। यहाँ पे क्या बोला था तीसरे अकाउंटेंट ने, तू सारा लोन ले ले और तेरा सब सब कुछ ठीक रहेगा। और लोन सारा इसने जैसे ही ऑप्ट किया तो देखा कि इक्विटी शेयर होल्डर वाले को क्या हो गया, फायदा, और उसको हर शेयर होल्डर को कितने रुपए मिल रहे हैं, फोर्टीन। और यहाँ पे देखो इस वाले फर्स्ट वाले प्लान में कर्जा नहीं लिया था, सारा क्या काम किया था, इक्विटी, तो कितना आ रहा था। और यहाँ पे तो अब आपका लोन लेके काम करना, कंक्लूजन में दोगे sir plan C is best option for organisation या company because higher E P S is mention, rupees quoted कितने रुपए, फोर्टीन पर शेयर। सिंपल सी बात है। तो इसी तरीके से आपके क्वेश्चंस होंगे और इसी तरीके से आपको डिसीजन वहां मेंशन करना होगा। किसी को डाउट, कोई डाउट है तो बताइए, किसी का डाउट हो चाहे लाइव क्लास में कोई भी कोई भी तो बताइए। हाँ जी सर, टेन के कैसे आया, फिफ्टीन के कैसे आया, पी वन कैसे आया, पी टू कैसे आया, पी थ्री कैसे आया। सबसे पहले पी वन कर लेते हैं, डाउट है ठीक है कोई बात नहीं, पी वन की बात कर लेते हैं। प्लान वन के अंदर क्या बोला था, सारा फ्रेश इशू क्या होगा, क्वेश्चन देखिए क्या होगा, कहता है issue equity share at par. जब हम इशू इक्विटी करेंगे, पुराने इक्विटी कितने थे दस, और नए फंड की रिक्वायरमेंट कितने पांच लाख, सौ रुपए का एक, तो नंबर ऑफ शेयर्स काउंट करोगे तो पांच हजार बनेंगे, पांच लाख डिवाइडेड बाय सौ, तो टोटल इक्विटी बनेंगे पंद्रह हजार, जो कि यहां यूज कर लिया।
अब पी टू पे आ जाते हैं। प्लान टू में क्या बोला था उसने कि सर इक्विटी दो लाख का इशू करो, तो पुराने दस तो चल ही रहे थे, दो लाख के इशू करा तो डिवाइड किया हमने तो क्या आ गया दो हज़ार से ये टोटल बारह हज़ार। और प्लान थ्री के अंदर बोला कि इक्विटी इशू ही मत करो तो पुराने वाले चलते आए जो कि था हमारा दस हज़ार। ठीक है, एक क्वेश्चन और देखें आगे, या एक क्वेश्चन आपको करने के लिए दिया जाए, आपको करने देते हैं एक क्वेश्चन, देखते हैं क्या आंसर आता है। चलिए।